हेलो गाइज मैं हूँ आपका दोसन अवदीप सिंग स्वागत आपको मेरे यूट्यूब चैनल कलसी आर्टेस्ट में गाइज आज की वीडियो हम स्कैच बनाएंगे श्रीकरिशन जी और आगजी का स्कैच बनाएंगे जो की काफी लेंटी है पर मैं आपको शॉर्ट में बत सके तो स्टार्ट करते हम अपनी वीडियो तो गाइज सबसे पहले मैंने देखिए आइस ट्रोग अनी स्टार्ट की है मैंने पहले आपको नहीं की हुई थी इसलिए मैं पर से काफी अच्छे तरीके से बना रहा हूं स्कैच में आइस दोनों की मतलब श्री राजाजी और जी की आई से दोनों क्लोज हैं सो मैंने क्लोजिम नहीं हैं आप वीडियो की क्वालिटी पर मत जाना थोड़ी से जीब ही बनी है एक्स ताम अच्छी बनेगी वह थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी थी बाग की आप टॉपिक देखे कितना अच्छा है और स्केच देगे हैं देखे हमने सबसे पहले फ़स्ट आइड ड्रॉब कर ली थी अब सैक्ट आइड भी ड्रॉगा लिया है आईब्रो भी कर लिया हमने बड़ी सिंपल तरिक है अब आप मैंने देखे 6 एच की वैसल आजूस किया है और सारे फेस पर हम इसको शेड़ करेंगे देखें कि दूसरी साथ भी हमें ऐसी करना है कि देखें साथ ही साथ में ब्लार स्टिक का भी यूज़ कर रहा हूं दूसमना आए हमां बेसिक साथ के पैंसल से शेड़ कर लिए पूरा एरिया लाइट लेट शेड़ करने के बाद बाद में उससे ब्रस्टिक से विला देना है जो काफ़ी इजी मैतड है बाकि अगर आपको इसका पूरा डिटोरियल चाहिए मेरे मैतड का तो मैं वह भी बना दूंगा कमेट कर देना ब्रस्टिक साथ एरिये को विला देना है देखिए अब हम लिप्स बना रहे हैं आइ अच्छक से सारा पला दी हमने जहां जहां डार्क था वहाँ पर फिर से थीपी की पैंसल से ड्राउ गिया देखिए वहाँ पर काफी बड़ा डिम्पल था तो इसलिए मैंने वहाँ पर टूबी की पेंसिल से ड्रॉप करकर उसे शेड मतलब बिलर किया शेडिंग मैंने टूबी की पेंसिल से गिया और 6H की पेंसिल का यूज करा हूँ देखें लिप्स के पास हमने कितना अच्छा उसे शेड किया और मॉस्ट पेस पूरा होई गया है बाकि इस पर मेनत बहुत लगी है आप देखेंगे जब पूरी फोटो तब आपको बता जालेगा कितना अच्छा और कितनी मेनत लगी है इसवार कि है आई इसको मैं अच्छी तरह से डॉकार ना यह में ज्यादे डारक जो से थोड़ा ज्यादे डारक एक टैन्टी की पैंसल से जाएब ट्रोट होगी है मैंने आप देखेंगे में टूबी की पैंसल से डॉका रहा हूं तोड़ा सा मैने ऐसे शेप में बनाया है जाने कि पूरा उसे गोल नहीं बनाया थोड़ा सा कट अफ लगाया है अब देखिए पगड़ी की ओड़ जा रहा है और उसे पहले जो भी माता है वह सारा हमने इसे एक सच के पेंसल से सारा ड्रॉव करकर फिर उसमें बाद में उसे बदर्सक से खला लिया वह देखिए हो अब यह मैथर लग मुझे ज्यादा पसंद है कि यह काफी इजी मैथर हो ाँ जहता है कि वहां पर हाइट रहा है वहां बाद में उसके ओपर अगर बलस। कि जूज करोंगे तो वहां पर होगा अगर भी किसी डार्क एरिया जादा है इhm से करकर बहां बल mend्सक के ब्र Lie शेot करो तो बहुत अच्छा ब्रॉब होगा है मैं में आपनी स्केच में यही बेतर यूज़ करता हूँ अब देखिया हम फ्लावर के और जा रहा है फ्लावर ऐसे थे कि एक जगा अगर लाइट था तो दूसरी जगा डार्क था फ्लावर इस तरह से बने हुए हैं तो मैंने क्या किया मैंने बड़ा यूनीक प्लावर रियल में फ्लावर लगे हूँ गलार्स एक से आगे कर दो तो उसकी शेडिंग हो जाती है ऐसा लगता है कि वहां से एक पंक्षुडी निकल रही है रियल पंक्षुडी जहाँ जहाँ पर फ्लावर में ज्यादा ही डार्स का वाँ पर मैंने दुवारा से टैन वी की रैंसल यूज़ की है मेल इस पॉर्टरेंट में मैंने जात तर वाइड जयर्पन का यूज़ टूबी की टैन वी की सिक्स भी और फूबी की सिक्स एच की पैंसल का यूज़ कि ज्यादा पैंसल का यूज़ नहीं हुआ इसमें कि ये काफी डार्क एरिया वड़ा स्केच था तो इसलिए जहाँ पर 10B की पैंसल का मुफ्टली यूज़ हुगा है यूज़ पगडी में मैंने वह बनाया है मोती जैसे हैं वह बाद में इसको पर मैं वाइड जल्पन का यूज़ यूज़ करूँगा यूज़ पहरे शेड कर दीजिया पोटो में ऐसा था कि इस जगह पगडी के काफी डा परकर इसको बनाया है मैं 2B की रेंसल से ड्रॉ कर रहा हूं जारा पहले-पहले मैंने प्रेशर कम दिया था जहां-जहां पर अब डार के हैं वहां पर प्रेशर जादा देकर उसे ब्लर कर रहा हूं ब्लर का इसमें मूफ्ट ले यूज हुआ है वैसे सब पोर्टेट में होता ही है बट इसमें कुछ जादे ही हुआ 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 कि मैं देखिए मूर्पा के बना रहा हूं जो कि कावीजी वे से बनाया मैंने पहले गोल्ड बना लिए उसके उपर से वो डवल्यू सा बनाकर मैंने वहां पर एक जिसे बाल बनाते हैं मूर्पंक में बाल होते हैं वैसे बना दिना है यह मैंने टूबी की पैंसल से पर ड्रॉ किया था बाल में 6 बी और बाल में 10 बी की पैंसल से करनगा यह टूबी की पैंसल यूज कर रहा हुँ मैं अभी इसे ब्लस्टिक से लादो मूर्पक के जहां पर स्टार्टिंग होती है उनकी बालों की वहां पर प्लान जाएंगा 6D कि नसर दाउस कर रहा हूं तो इसे 6D कि नसर है कि आशर आशर देखकी है है इसाद ऐसे मत करना थे लिएस पर में की सब्सक्राइब में कड की किसी नहीं देखी है तो इसको डिस्क इक्षिक्शन में में दिखिए अब लग रहे नो पहले कि मैं अब लग रहे हैं यह जो मैंने मुतियों के ओपर शेड़ यह तूबी की बंसे लगी है बाकि अगर कोई भी डार्क कोई भी डार्क के लिए या हाईलेट बाद में बच जाता है तो इसे पूर्टेट जब खत्म होता है उसके बाद वहाँ पर अपलाई करते हैं शैनिंग देने के लिए देखें मैंने विए पगड़ी के ऊपर एक फ्लावर था वो बनाया है काफी यह बी सिंपल विए आप मैं पहले मैंने टूबी की लैसा से मना आप बाद में टैनली की पेंसल से थोड़ा थोड़ा शेयड किया है मैं रादाजी की फोट्र मनाऊंगा पहले आई से स्टार्ट क करता हूं आपको भी करना चाहिए आइसी जरूरी होती है जहां चाहां पर आपको लगी की गलत हो रहा है वह आपको रेजर का यूज़ करके उसे मटेरिया गड़ी है कि टूबी की पेंसल से मैंने टॉट यह सारा नोज लेप्स सब कुछ लेखिन यहां पर भी गलत हो रहा है नहीं था कि मैंने टूबी की पेंसल से इसे शेड़ आँ कुछिए हूअ जो थोड़ी से पेंसल पकड़कर मैंने थोड़ा थोड़ा हाल किसी शेड़ किया है बाद में बिलर्ड सिक्स से उसके मुझे खिला दिया हुआ कि आइस को बनाना है अच्छी तरह से जाने अगर डार के लिए वहां पर अबिक करना है हमें टैनिम की पेंसल से कर रहा हूं मैं जी कि लिए अगर आपको जैसे मैंने शीट लिया है वह इसलिए लिया है क्योंकि जो हमने वह शेड लिया था फेस वह हमारे हाथ पर बनना लगे तो इसलिए मैंने यह शीट लिया है कि आप इसकी जगह एक कोई अपना अखवार या कोई और पेपर या कोई प्लास्टिक लिफाफा यूज़ कर सकते हो ट्रास्पेरिट देखे पहले मैं टूबी की पैंसल से बाल ड्राउ के वहां पर शेड किया उसे ब्लास्टिक से फिर मैंने फेस से टूबी की पैंसल ली और उसे थोड़ा सा प्रेशेट देखकर शेड किया इसे मैं बहाँ ब्लास्टिक से तोड़ा सा फिरा दूंदा बाद में 6B की पैंसल का यूज़ के उपर यह से अच्छ की पैंसल है ब्लास्टिक से पाद में 6B की पैंसल है अब मैंने बालों पर इतनी में काफी ज्यादा लेयर्स बनाई है क्योंकि काफी ज्यादे डार्क बाल थे तो ऐसा था कहीं कोई एरिया चूटना जाए तो इसलिए मैंने इसके पर इतना बड़ा ज्यूज़ किया है अब रस से सारग को फिला गया है यह मैं 2B की पैंसल से मना रहा हूं काफी एरियस मैंने अब छोड़े हैं जैसे के प्लावर्स में थोड़ थोड़ा है यह मैंने छोड़ा है तो आफ के आफ ने से वाइड जैल पर यूज़ करूँगा पूटोट एडऱ् के अंड में आफ देखियो आपको यह यह पर एक डर्रयूज़ कर लिए पहले मैंने Circle निमना फिल एकन के यूज करम बनामें losd Weadeoundが यूज करें कि यूज रिंखर कंप सिर्कल बनाएं यह स्कारों ना यूज रिए पर पार बने कणरम करें अदर बाद में उसके वेड में उसके बना अब देखिए फोटो में जो जब रादा जी का फेस स्टार्ट हो रहा है वहाँ पर बहुत ही ज्यादा शेड़ो बढ़ रही है विशन जी के फेस को अब उसे ड्रॉव किया है मैंने टैलबी की पैंसल से शेड़ो को ड्रॉव किया है जल्दी हो जाएगी और काफी ज्यादी वापर में टैलबी के मैंसल लिखा यूज़ किया है बाद में उसे ब्लेंट कर दीजिया हुआ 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 कि अब देखी हाथ मैंने में अब आदा तो अब तो कम्प्लीट ही हो चुका है पहले मैंने 6H की पैंसल से सारा ड्रॉग गया था और बार में उसके उपर शेडिंग की अम आने देखे टूबी की पैंसल तोड़ा सो डार्क किया है क्योंकि उंगलियें काफी डार्क होती है न दीकि लगपग हाथ कम्प्लीट ही हो चुका है और मैंने आउक्लेनिक कर दीजिए उसकी 6H की वैंसल से हाइलाइट भी चोड़ा है ब्रच से उसे फैला दिया अब देखिए जो रादा जी के सिर्क के उपर थोड़ा सा जूलिरी थी ते मुझे नहीं मालूँ उसे क्या कहते हैं बट लेकिन वह बनाई है मैंने अब साथ में जो दुपट्टा था जूलिरी वाले को हम बीच में छोड़ा थोड़ा पाट और साइड साट से शेडिंग करेंगे क्योंकि वहां पर अगर हाइट लाइट होगा तो श्कूर पड़ेगी और वो दिखेगा इसने साइड से बना दिया और बीच में ऐसे शोड़ द हाथ को फेट से शेडिंग करेंगे हाथ पर मैंने कुछ ज़्यादा ही मेहनत किया कॉज वह ऐसी बना हुआ था स्केच में करें हुआ है की हुआ है कि देंए फसहा है का क ơi ले Continue जाना या्डिया । अब अनपटा बनाएंगे इसमें जो बन परते हैं हो मनाने हैं काफी ज्यादा ही ध्यान से बनाने हैं हो बड़ सिक से पहले फिलाते जाओ और सिक अमना टूबी की पैंसल से बनाए मैं सब कुछ जो भी ज्यादा बड़े-बड़े बल पड़े हुए हैं वो हमने पहले ड्रॉ कर लिए बाद में जो मिनिमम है वो हम शेडिंग करते टाइम ड्रॉ करेंगे उनको देखिए टूबी की पैंसल से मैंने उपर उपर से किया है क्योंकि वो थोड़ा सा ज्यादे इसकी पर शेड़े अमना श्याडव पड़ लीए तो इसलिए मैंने किया है साइड चार से करकर उसे बलर स्टिक से फिला दिया और सेंटर में एक तरह का कह सकते हम हाइलाइट मान ज्यादा इसमें यूजर बलस्टिक का होगा है कि टूबी की मैंसल से हमने किया है सारा कुछ जहां पर ज्यादी बड़ा हाइलाइट है वहां पर सिक्सेच की मैंसल यूज कर लिए अब बला तो अब टूबी या फिर फोड़ भी यूज कर सकते हो हाथ के उपर जो वो व से क्या कहते हैं वहाँ पर मैंने स्टार्डिंग में वहाँ पर एक थोड़ से डॉट मत बनाए थे यह से म्हें यह वाला होती है बाद में उसके वपर दो फुलावर बनाया है और साईड में एक लाइन लगा लीए मैंने इसी लिए है क्योंकि बेकर पोट्रेट कि आप हो जाता है तो साइड में यच छोडने के लिए फिलाबर के उपर जैसे कोई फंग्अ होती है वैसा बना है मैंने जैसा ना बीसित हैं मैंने रिखक फिलाकर उसके उपर वाट जैलमर्मन का यूस करना है जो भी डॉत मैट है उसकेuju Monte यूज किया लियान से थोड़ा सा शेड़ कर दिया सिक्सथ की पैंसल से लाइन को नीचे से भी ड्रॉग कर दिया कि देखे टूबी की मैंसल बहुत ही अपने स्लूली स्लूली मैंने उसे शेड़ किया है काफी लाइट किया है ज्यादा प्रेशर नहीं दिया बाद में ब्लड्सिक से फिला दिया ब्लड्सिक का यूज उपर ज्यादा थोड़ा सा प्रेशर दे देना स्टार्टिंग में और नीचे आते थोड़ा सा लाइट प्रेशर का देना फेस के पिछे भी थोड़ा सा प्रेशर देना था इसलिए मैंने बनाए सब कुछ मैंने टूबी की पैंसल से किया है वहां पर दो पट्टे में थोड़ थोड़े से एक गोटा बना हुआ था वह मैं बना रहा हूं कि टूबी की मैंसल पहले शेट करकर बाद में उस क्योंपर ब्लस्ट की यूज किया मैंने मुझें श्री राम जी कि जो माला एंव दॉन छोट्राइजाम है दिखे जहांपर श्रीराम जी के गजदन के पास वह लिए नूसिए वहां पर यह थोड़ा सथार्क थे और साइड में आते पर साइट ही उगए यूज मैंने वां पर हालेट ही ए माला बना दी मैंने बड़े मोटी बनाएं वह तोड़े से जैसे पूरे गोल नहीं बनाएं कि वह रुद्राक्ष है तो रुद्राक्ष क्विस थोड़े पूरा गोल नहीं होता वह थोड़ा सा है की है दूख्राक्ष रूपर थोड़ा थोड़ा बीच में कोफें दिया है अ तो पेंसल हमेशा जब भी कुछ बनाओ तो साइड में उससे डार रखो और बीच में से हाईलेट रखो तो कि जब साई इसे ऐसी बनता है, साइड सड में अपने धार्क होता है, और सें क्लिक होने के मिन से में तूबहटा था शयद जो दिखिए बन के त्यार हो चुकिए है वैसे थोड़ी सी हाइलाइटर जो कोई बढ़ना बाकिए वक्र देंगे पहल बनाँगा पहले इन पहले बाप पर हौप थोड़ड़र असा दे है ने ने वह भी दो डॉटंप णिया मैंने मतलब कर नीचे जो पहले मैंने आउक्टनि किया उसमेंद्र है नहीं किये कि बाल्म के ऊपर पहले मैंने टूबी की बेंसिर का यूज किया बाद में McCarthy की बेंसिस का सीधा तोछ sırब दौक कर्सिछा दिया बाद में पलासिक विला दिया और जो भी बाल थोड़ थोड़े बाहर थे वो बना दिया मैंने जो छोट छोटे बाल बाहर थे वो बनाया भी वीडियो आपको कैसे लगी जुरूर बताना और लाइक करें कमेंट करें मैं चैनल को सब्सक्राइब करें जिनने अभी तक नहीं किया न्यू न्यू वीडियो जाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब किये